नमस्ते दोस्तों आज फिर से मेरे यूटूब चैनल में आप लोगों का स्वागयत है तो आज हम बनाने वाले हैं मुंबई का फेमस कराची हलवा तो उसके लिए हम एक कटोरी कर्ण फ्लॉर लेंगे और इसी कटोरी से दो कटोरी पानी लेंगे यह कटोरी और एक कटोरी सेट करने के लिए हम यह आई स्क्रीम का एक डबबा ले लिए हैं देखिए इस तरह का मेरे पास तब नहीं है बजिनाने केन उठाव नॉस्टिक पैन है वे नॉस्टिक पैन लाख और नाउस्टिक में meat यह विय है तो इस přेसे नई लाख रोट यह लाख तो पनी वी आपने लनाऐं में आले हो काटोरी कमी है चीनी बंटब दल्ड ऑव सब्सक्राइब एक पानी डालें. बशुद़ करेंगे इसे हमें चासनी नहीं बनाना है बस इसे हमें बलाना है चीनी को. कोटें करें और चेनी बीसलो बिज हो नंतजा हुआ है ? इस नीसे निमझा जांगे, निमबु याए सब्सक्रोम आपके सब्सक्रों, इंड़क्त करभा circuit आपके हुआए तो इसमें बीज चला गया है निम्बू के दो इसको हम निकाल लेंगे कि नीचे हमारा बैट जाता है तो इसको इस तरह हम वापस से मिलाएंगे ताकि यह लंब्स ना रह पाई इसमें कुछ भी और गयस का फ्लेम इसको सीलो ही रखेंगे जब तक कि हमारा यह गाड़ा ना हो चाहिए इसको बनाने में लगबाग 40-50 मिनिट जाता है पकड़ो एक गंटा इसे बहुत टाइम जाता है और सीलो फ्लेम पे हम इसे लगातार चलाते रहेंगे इस तरह देखिए दोस्तों यह हमारा देखिए जैली टाइप होने लगा है तो हम अभी हम गैस का फ्लेम इस तरह लगातार चलाते रहेंगे देखिए फ्रेंट कुछ इस तरह हो गया है तो हम इसमें अभी जिस कटोरी से हमने आरा रोट लिया था उसी कटोरी की आधी कटोरी हमने देशिक घी लिया है तो उसको तीन-चार बार करके डालेंगे एक साथ में घी नहीं डालेंगे अब हम इसको लगातर चलाएंगे जब तक यह अब जोपना कर लें देखिए दोस्तों अब हमारा घी नहीं दिख रहे है तो वापस हम इसमें घी डालेंगे लगातर इसी तरह चलाएंगे वापस हम इसमें घी डालेंगे फटाफट इसी तरह चलाएंगे तो देखिए दोस्तों अब हमारा इसमें घी नहीं देख रहा है तो हम इसी पर इलाची पाउडर डालेंगे थोड़ा सा अब अब जाड़ा होने लगा है यह ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसी पहम डालेंगे अपना फूट कलर आप कौनसा भी फूट कलर ले सकते हो यह हमारा जलेवी वाला कलर आप ले सकते हो इस तरह घुमाएंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह हमारा पक चुका है यह दिखें कैसा गोल गोल खूंग रहा है गी भी हमारा छोड़ दिया देखिए साइट से तो अब हम अपने डालेंगे ड्राइफ्रूट्स तो कुछ इस तरह लिए काजू और बदाम अब इसको तो थोड़ा और चलाएंगे ठोड़ा हमारा जब देखिए इस तरह का हो गया है ना तो आप और चलाएंगे यह दोस्तों यह हमारा पूरी तरह से अच्छे सब अपक चुका है एं तो देखिए दोस्तों यह हमारा बन चुका है दिसको हम अभी पूरा घी छोड़ दिया है पूरा अच्छे से पक चुका है इसी स्टेज पे हम अभी गैस बंद कर देंगे इसको पहले से आपके है इसको तैयार करके रखिए में क्योंकि ठंड़ा जाएंगे तो फिर बनेगो नहीं सई से इसको अच्छे से शेय कर लेंगे और इसको 2-3 घंटे दख नीचे रख देंगे जब ठंड़ा हो जाएगा तो फिर हम इसको निकालेंगे इस तरह तो यह हमारा देखिए ठंड़ा हो चुका है इस तरह और हम चाकु की मदद से पहले इस तरह सेड़ से इसे हम निकालेंगे इसे थाली में इसे पहले इसे उपर इसे रखेंगे कितना प्यारा देख रहा है इसको हम कट करेंगे खुजबू बहुत अच्छी आ रही है आप कभी भी घर पे बना के खा सकते हो बजार का केमिकल डाला रहता है अपना घर का ओरिजिनल जील डालो अच्छा अच्छा खाओ बीमारी से दूर रहा हूँ आरा देखिए और सोचिए खाने में कितना अच्छ लगेगा और कभी भी आप लोग बनाईए इस दम नाप जैसा मैंने बताया ना उसी तरह आप लोग भी नाप के बनाईएगा बिना नापे नहीं यह तो आप लोगों का अच्छा नहीं जारा यह रेश्पी अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और फिर मिलते हैं एगली वीडियो में